तो दोस्तों, एक और गुरुवार, वीरवार मेरा, और आपने पिछले एपिसोड में सुना कि कैसे समद को मारने की प्लानिंग Dawood ने शुरू की और कैसे उसने कंफर्म किया कि समद तक पहुंचना है तो कैसे पहुंचना है। तो चल किस्सा ऐसे चलता रहा कि उस दिन के बाद, Dawood के घर फायरिंग करने के बाद, Samad Khan ने तीन चार बहुत बड़े बड़े काम किए। समद को भी ज़रूरत थी पैसे की, उसको भी ज़रूरत थी हथियारों की, उसको भी ज़रूरत थी और खूंखार किस्म के शार्प शूटर ढूंढने की, जैसे मैंने पिछले एपिसोड में आपको बताया। तो समद ने कुछ जो काम कभी करीम लाला ने चालीस साल में नहीं किया था, जिसको हम सेटलमेंट कहते हैं, वो काम समद ने शुरू कर दिया। और वो काम बाद में अंडरवर्ल्ड की कमाई का सबसे बड़ा साधन भी बना। Dawood गैंग हो, वर्दा गैंग हो, या बाद में जो भी दादर भायखला लाल बाग एरिए के जो महाराष्ट्रियन गैंग थे, वो सब का मेन काम जो रहा वो सेटलमेंट रहा। सेटलमेंट होता था, दो बड़े व्यापारियों के बीच में झगड़ा चल रहा है, जो दो बिल्डर के बीच झगड़ा चल रहा है, जहाँ कुछ बड़े लोगों का प्रॉपर्टी को लेके मुँहमारी हो रही है, तो उनमें से एक पार्टी जो है वो अंडरवर्ल्ड के पास चले जाती थी। वो इसलिए कि पुलिस ऐसे कामों में दखल नहीं देती थी, ये कह के कि ये सिविल का मैटर है, ये सिविल मामला है, आप कोर्ट में जाइए। और आप सबको मालूम है कि एक बार कोर्ट में चले गए तो बिल्डिंग तो गिर जाएगी वो, लेकिन अदालत का फैसला नहीं आएगा। तो लोग अदालत में नहीं जाते थे, परहेज़ करते थे जाने से। और इसलिए अंडरवर्ल्ड उनके लिए हैंडी एक अल्टरनेटिव होता था, जिसको वो अपनी भाषा में वो इंसाफ कहते थे कि इंसाफ मिल लेना है तो अंडरवर्ल्ड के पास जाओ, कानून के पास जाके इंसाफ नहीं मिलेगा। तो दूसरा कारण ये था कि समद को मालूम था कि मैं आ, अभी शायद इस हालत में नहीं हूँ कि इतना बड़ा एक सेटअप खड़ा करूँ। अपनी हिम्मत तो थी, लेकिन अपने जैसे दो आदमी और ढूंढने हर शख्स के लिए मुश्किल होते हैं। तो समद की भी ये एक समस्या थी। तो उसने जो तीन चार बड़े कांड किए, दो कुछ ऐसे लोग थे जिनके साथ उसका लेना देना चलता था, उन्होंने कुछ पैसा देने से इनकार कर दिया। तो समद ने उनको जेल में था, आर्थर रोड जेल में, और वहाँ पे उनको जेल के सुपरिंटेंडेंट के ऑफिस में बुलाया। वहाँ पे उनको मारा बहुत बुरी तरह और उनको गंजा कर दिया, उनके दाढ़ी मूछ बाल काट दिए जेल में सुपरिंटेंडेंट के सामने। और वहाँ से उनको वार्निंग दे के छोड़ा कि अगर इतने दिन में इतने बजे तक मेरा पैसा नहीं मिला तो आपका क्या होगा अंदाज़ा लगा लो। मैं जेल के बैठ के जेल में बैठ के अगर ऐसा कर सकता हूँ तो बाहर आऊँगा तो क्या करूँगा। तो खैर उनको पैसा मिल गया।
और जब कभी इस, इस किस्म का बड़ा आदमी जेल में जाता है, बम्बई के अंडरवर्ल्ड का एक नया दस्तूर है, शायद बहुत से लोगों को नहीं मालूम, तो जब कोई बड़ा आदमी गैंग का जेल जाता है तो उसके चार पांच कारिंदे छोटे मोटे पाँव दबाने वाले, उसको बचाने वाले, दो चार बॉडीगार्ड किस्म के, वो छोटे मोटे क्राइम करके वो भी जेल चले जाते थे। हालांकि उन क्राइम्स की बेल बड़े आसानी से हो जाती थी, बेल हो भी जाती थी, कानून तो अपना काम करता है, लेकिन वो बेल अमाउंट जमा नहीं करवाते थे, ना कोई अपना कोई शख्स खड़ा करके ज़मानत करवाते थे। वो जब तक उनके बॉस की ज़मानत नहीं होती थी वो जेल से बाहर नहीं आते थे। तो अंदर जो गैंग बन जाता था वो जेल के अंदर बैठ के अपने तरीके से अपनी पूरी कार्रवाई गतिविधियां जेल से चलाते रहते थे। और देख आप अंदाज़ा लगाइए कि जेल में जब छः एक बड़ा बदमाश और छः सात आदमी उसके साथ आगे पीछे चल रहे हैं तो जेल में भी उनकी दहशत कायम रहती। और जो और क्रिमिनल वहाँ पे होते हैं अलहदा अलहदा क्राइम करने वाले, वो उनको वहाँ पे मिल जाते हैं। और जेल में कई बार इसी तरह दो गैंग के आपस में लड़ाई झगड़े भी हो जाते हैं, वही बहुत किस्से हुए हैं। खैर, तो Samad Khan का एक साल में इतना उसका अंडरवर्ल्ड में रुतबा बढ़ा, जो उसने डेयरिंग वाले काम किए, किसी को मारा, किसी से सेटलमेंट के पैसे लिए। एक शिल्पा ज़वेरी नाम की लड़की, वो एक दूसरे गैंगस्टर की मशूका हुआ करती थी, अमर नायक की। उसने जब Samad Khan के किस्से सुने तो वो अपने बदमाश को छोड़ के वो Samad Khan के पास आ गई। वो इतनी डेयरिंग करती थी कि जेल में मिलने जाने से भी नहीं डरती थी। वो एक अजीब किस्सा है, वो कभी फिर आपको सुनाएंगे। तो ये सब किस्से से जो समद के पास कालिया अंथनी आ गया, उसको मुन्ना मिल गया, उसको सुहेल मिल गया, उसको और ऐसे लोग मिल गए जो आ, मरने मारने को हमेशा तैयार रहते थे। तो एक बड़ा ग्रुप समद का भी तैयार हो गया। और जब उसकी ज़मानत हुई, उसने जब ज़मानत भी ये लोग अपनी मर्ज़ी से लेते थे, जब मौका ठीक समझते तो ज़मानत के लिए अप्लाई कर देना और ले लेना। और उन्हीं दिनों में आ, आ, जेल में आ, जब कोर्ट में जाते थे तो आ, अपने बंदों को मिलना, मुलाकात, अनऑफिशियल मुलाकात कर लेनी। तो वहाँ पे जो बाहर के इनके लोग हैं, गैंग की एक्टिविटीज़, उनको जेल के कंपाउंड में बैठ के वो सारी एक्टिविटीज़ पे नज़र मारते थे और आगे वाले हुक्म दिया करते थे। तो इस तरह से वो जो कभी उनका जो राब्ता होता है अपने लोगों के साथ या क्लाइंट के साथ, वो ख़त्म नहीं होता था। तो जब जेल से बाहर समद आया तो फिर Dawood की तैयारी पूरी तरह शुरू हुई।
एक भुलेश्वर एरिया भुलेश्वर एरिया जो जहाँ Samad Khan का घर था, लेमिंगटन रोड एरिया, अगरीपाड़ा एरिया में, वहाँ से थोड़ा ओपेरा हाउस के बाद आप बाईं ओर जाएँ तो बहुत बड़ा गुजराती डोमिनेटेड एरिया है भुलेश्वर। वो बहुत बड़ा होलसेल की मार्केट है, बिजनेस सेंटर भी बहुत बिजी एरिया है। जितने पैदल लोग भुलेश्वर की सड़कों पे एट एनी गिवन टाइम घूमते हैं, उतने लोग शायद आपने कहीं किसी मेले में देखे होंगे। इतना बिजी और क्राउडेड एरिया है। वहाँ पे एक सिक्का नगर सोसाइटी जहाँ पे बड़े बड़े गुजराती बिजनेसमैन वहाँ रहते हैं, बहुत बड़ा कंपाउंड था। और इतनी आबादी होने के बाद लोगों को ये कई लोगों को नहीं मालूम पड़ता था कि ए ब्लॉक में कौन रहता है, सी में कौन रहता है और डी ब्लॉक में कौन रहता है, लेकिन एक्टिविटी पूरा दिन चलती रहती थी। और वो ऐसा एरिया था जहाँ पे किसी को गोली मारने का मतलब ये था, गोली एक को मारोगे तो लोगों की छः लोगों को, कंपाउंड के अंदर भी इतना क्राउड रहता था। तो वहाँ पे Samad Khan के तीन गुजराती दोस्त रहते थे, आ, उसके बहुत यकीन वाले। उनमें से एक का नाम अशोक था। तो इसने कभी एक भाई के घर में रात को रुक जाना, कभी हफ्ते दस दिन के बाद गया तो दूसरे भाई के घर में रुक जाना, एक का घर एक बिल्डिंग में, दूसरे का दूसरी में, तीसरे का तीसरी में। और आम लोगों को तो मालूम ही नहीं होता था कि कौन कंपाउंड में आ रहा है कौन जा रहा है, किसी को पता नहीं कि ये Samad Khan है। और वो अकेला जाता था, एक दो आदमी साथ होते तो पीछे चलते थे, तो किसी की निगाह भी नहीं होती थी कि ये लोग बाहर के लोग कैसे घूम रहे हैं। तो खैर वो एक हाइड आउट था Samad Khan का, सिक्का नगर की वो गुजराती सोसाइटी भुलेश्वर में। तो करते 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 Dawood को खबर मिली कि Dawood वहाँ रहता है और कुछ कहाँ रहता है वो कंफर्म नहीं हो रहा था। तो जो खबरें लगाए थे तीन चार महीने इस बात को लग गए ये जानने के लिए कि समझ जाता है तो किसके घर में जाता है। तो खबर लगी कि तीन भाई हैं, वो तीनों इसके दोस्त हैं और पता नहीं किसके घर में रुकता है। तो नूरा जो Dawood का भाई था उसके किसी खबरी ने बताया कि तीनों भाइयों में से एक का नाम अशोक है। तो नूरा ने अशोक को उठाया और अपनी गाड़ी में बिठा के कंपाउंड के बाहर उसमें निगाह रखी, एक लोग लगा के रखे थे कि जब आए तो उठा के गाड़ी में फेंक देना। उसको आकमोड़िया स्ट्रीट ले आए, बहुत मारा उसको और पूरा पहले तो कुछ बताया नहीं डरते ने, और वो दोनों तरफ से फंसा हुआ। अगर समद की खबर देता है तो समद उसको नहीं छोड़ेगा, अगर Dawood को समद की खबर नहीं देता है तो Dawood के लोग उसको नहीं छोड़ेंगे, उनके कब्जे में है। तो उसको मारा किया, उसके बाद तीन चार दिन तक उसका इलाज करवाया, उसकी चोट वोट जो लगी थी वो ठीक की, उसके बाद उसको छोड़ा, उसके घर भेजा ताकि कभी समद आए तो उसको शक नहीं हो कि तुम्हारी ये चोट कैसे लगी या ये कैसे हुआ। इतना माइन्यूटली ये लोग प्लानिंग करते थे। तो अशोक गया और इस बात की खबर समद को नहीं लगी। ये एक चूक थी जो समद की मौत का कारण बनी।
और जब आने वाले कुछ दिनों के बाद समद फिर भाई लोगों के घर में गया तो अशोक ने चुपके से Dawood को फ़ोन कर दिया, बजा अपना आदमी में कुछ करके खबर दिया, जो नंबर दिया होगा कि समद आया हुआ है और सुबह पाँच बजे यहाँ से जाएगा। समद के साथ उसके दो दोस्त थे, इनके पास हथियार भी थे, लेकिन वो छुपा के रखते थे, दिखाई नहीं देते थे। अब Dawood ने उसके पहले ये कंफर्म कर लिया था कि जो अशोक की खबर है वो सही होती है। पहली खबर में मैंने बताया था लास्ट एपिसोड में कि उसको नहीं मारा जाने दिया। जब दो ढाई महीने के बाद दोबारा खबर आई कि समद है और सुबह पाँच बजे निकलेगा, ये एक परफेक्ट इन्फॉर्मेशन थी टू द पॉइंट. और Dawood पांच आदमी अपने लेके, पांच हथियार लेके, पहली बार Dawood खुद किसी बड़े ऑपरेशन में गया। उसके पहले Dawood आप कहीं नहीं जाता था, ना उसके भाई जाते थे। छोटे मोटे काम कर लेते थे, लेकिन इतना जोखिम का काम नहीं करते थे। पाँच बजे के पहले सुबह रात को जाके इन्होंने रैकी किया पूरे एरिया का, कहाँ आप जाएंगे, अपनी गाड़ी खड़ी करेंगे, कहाँ से हम उसको मारेंगे, गेट के अंदर तो जाना नहीं है। और सुबह सुबह चहलकदमी बिल्डिंग में हो जाती थी, लोग कंपाउंड के अंदर सैर करने भी निकलते थे। सुबह मंदिर जाना है, लोग अपने थालियाँ लेके सुबह सुबह निकलते थे। तो फैसला ये हुआ कि कंपाउंड के अंदर उसके ऊपर अटैक नहीं करेंगे, जब वो सिक्का नगर की गेट से बाहर निकलेगा तो उसके ऊपर अटैक किया जाएगा। तो गेट के बाहर दो रास्ते जाते थे, एक लेफ्ट को एक राइट को, फुटपाथ के ऊपर। तो एक आदमी एक रास्ते पे, दूसरा गेट के दूसरी तरफ, और तीन आदमी सामने Dawood ने तैनात की और ख़ुद पूरी सुपरविज़न की। तीन गाड़ियाँ, ताकि अगर एक गाड़ी स्टार्ट नहीं हो मौके पे दूसरे में बैठ के जाएं, दूसरी को प्रॉब्लम हो जाए भागना पड़े तो तीसरे में बैठ के जाएं। अलग अलग जगह पे गाड़ियाँ रखी और पूरी प्लानिंग इस तरह से की कि जैसे आ, बहुत बड़ा कोई एक सीक्रेट ऑपरेशन किया जाता है। Dawood ने सुबह इस इंसिडेंट के बाद एक बात आपको बता दूं कि Dawood ने कहा अपने दोस्तों को कि जब मैं सुबह घर से निकला तो मैंने नमाज़ पढ़ी उठ के, नमाज़ पढ़ के मैंने अल्लाह ताला से एक दरख्वास्त की, एक अरदास की मैंने कि हे अल्लाह, अगर मुझ मेरी जान को समद से ख़तरा है तो उसको मार देना, अगर मेरी जान को आने वाले दिनों में समद से ख़तरा नहीं है तो उसको बचा लेना। ये एक बहुत बड़ी बात है कि अगर समद से मेरी जान को ख़तरा है तो उसको मार देना आज, अगर मेरी जान को ख़तरा नहीं है तो उसको बचा लेना। क्योंकि Dawood का कहना था कि मैं जो मौत है वो ऊपर वाले के हाथ में है, जो करवाता है वो करवाता है। खैर ये कुछ अपने अपने यकीन की बातें हैं, कुछ लोग मानते हैं नहीं मानते हैं। लेकिन ये दुआ करके सुबह नमाज़ पढ़ के Dawood घर से निकला था और ख़बर के मुताबिक पूरे पाँच बजे जब समद बाहर निकला तो पांचों लोगों ने एकदम फायर ओपन किया, समद मर गया और दूसरे दो बुरी तरह इंजर्ड हुए। बीस से ज़्यादा गोलियां समद को लगी और उसको अपने हथियार निकालने का मौका नहीं मिला। लेकिन भगदड़ ऐसी मची, समद को मारने के बाद भी ये लोग इतने घबराए हुए थे कि एक गाड़ी और कुछ हथियार छोड़ के भागे इतनी जल्दी कि कहीं समद के लोग और छुपे होंगे, कहीं बाहर होंगे, जो उसके शायद बाहर उसने कुछ अपने बॉडीगार्ड रखे होंगे, कहीं हमारे ऊपर अटैक नहीं हो। और वो दिन था जो Dawood का बम्बई में आखिरी दिन था। समद की मौत और Dawood का बम्बई छोड़ के भागना। Dawood घर से ही पूरी प्लानिंग करके आया था, वहाँ से निकला, दो गाड़ियाँ जो बची थी वो लेके सामान साथ में लाया था। सुबह सुबह पूरा दिन रात ट्रैवल करके दूसरे दिन दिल्ली सीधा एयरपोर्ट, दिल्ली एयरपोर्ट से फ़्लाइट पकड़ी और दुबई। वो पहले सेटिंग करके रखी हुई थी, क्योंकि अगर बॉम्बे से फ़्लाइट पकड़ते तो बम्बई पुलिस तभी ये आजकल की तरह कोई कंप्यूटराइज लुकआउट नोटिस तो होते नहीं थे, इशू किया तो हर एयरपोर्ट पे पहुंच जाएगा ना। कंप्यूटर थे, पासपोर्ट भी ऐसे थे कि जिनकी आप फ़ोटो भी चेंज कर लो, रातों रात सुबह नई फ़ोटो लगा के अब चले जाते थे नाम बदल करके। तो इन्होंने पहले पूरी प्लानिंग की हुई थी। तो सुबह पाँच बजे समद का मर्डर होने के बाद Dawood सीधा अपने घर नहीं गया, दिल्ली गया और अगले दिन दिल्ली से फ़्लाइट पकड़ के दुबई। और उसके बाद Dawood जो वो इंटरनेशनल डॉन, उसकी जो आज तक उसकी जो चल रहा है हैसियत, उसकी जो उसके साथ जुड़ा हुआ है। अगर समद नहीं मरता तो Dawood शायद मुंबई छोड़ के दुबई नहीं जाता। तो मुंबई के अंडरवर्ल्ड में जो इतनी बड़ी तब्दीली आई, हिंदुस्तान के बाहर बैठ के गैंग कैसे चलाना है, वो Dawood की मजबूरी थी। इसलिए मजबूरी थी कि उसने समद को मारा था। Dawood को मालूम था अगर मैं मुंबई छोड़ के नहीं गया तो पठान गैंग मुझे नहीं छोड़ेगा, मेरे भाइयों को नहीं छोड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा एक अंडरवर्ल्ड में एक जो बहुत बड़ी तब्दीली आई, उसका कारण मेन Samad Khan था। सो समद की मौत जो थी वो Dawood के Dawood बनने का शुरुआत थी।
आज का Dawood उस दिन की पैदाइश है जो उस दिन सुबह पाँच बजे सिक्का नगर से Samad Khan को मार के देश छोड़ के भागा था। आने वाले एपिसोड में बताएंगे इस किस्से में क्या क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ। याद रखिए, अगले मंगलवार को ये किस्सा जारी रखेंगे। तब तक के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद।